Hello everyone, welcome to the Line Concept. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। और स्टूडेंट्स, वैसे हमारी तीनों क्लासेस लग चुकी हैं, इंग्लिश, मैथ और साइंस की, तो आप कंटिन्यूसली रहिए, बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा अगर आप कंटिन्यू रहेंगे तो। बहुत जल्दी हम लोग कोर्स ख़त्म कर देंगे और फिर रिवीजन करेंगे और फिर बहुत अच्छी प्रिपरेशन मतलब यहाँ से हम लोग करने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स, आज हम बिना कोई टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करने जा रहे हैं आपका नेक्स्ट चैप्टर। हमने इससे पहले जो चैप्टर पढ़ा था केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ, उसका टेस्ट संडे को होगा। स्टूडेंट्स, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़िए, वहाँ पर हमें हाई कीजिए। आज का जो चैप्टर है स्टूडेंट्स, उसका नाम है Chemical Reactions and catalyst. क्या नाम है? Chemical Reaction and catalyst. समझिए स्टूडेंट्स, देखिए लिखने का काम बाद में है, पहले हमें समझ में आनी चाहिए चीज़ें कि होता क्या है। देखिए, सबसे पहले हम लोग समझेंगे Chemical Reaction क्या होती है स्टूडेंट्स। केमिकल का मतलब है केमिकल से होने वाली, रिएक्शन का मतलब है रिएक्शन ही, ठीक है। केमिकल से होने वाली रिएक्शन कि आप दो या दो से ज़्यादा केमिकल लो और उनको आपस में रिएक्ट करवाओ, उनको रिएक्ट करवाओ और रिएक्ट करवाने के बाद में कोई तीसरा नया केमिकल बन जाए, तो इस तरह की रिएक्शन को स्टूडेंट्स हम बोलते हैं Chemical Reaction. जैसे कि मैंने एक तरफ तो लिया स्टूडेंट्स मिल्क और एक तरफ मैंने लिया थोड़ा सा कर्ड यानी कि दही। इस ठंडे दूध में थोड़ा सा मैंने कर्ड मिला दिया और सारी रात रख दिया, और सारी रात रखने के बाद में क्या बनेगा? बिल्कुल सही बात है, दही बन जाएगा। तो स्टूडेंट्स, हमने दो चीज़ों को मिलाया था, दो केमिकल्स हमारे पास में थे, एक तो मिल्क था और एक दही था। दो केमिकल हमारे पास में थे, दोनों को मिलाया, तीसरा केमिकल बन गया। समझ रहे हैं स्टूडेंट्स? एक एग्जाम्पल और लेते हैं, जैसे कि मैंने लिया वाटर और वाटर के अंदर मैंने डाला सॉल्ट यानी कि नमक, और मैंने इसमें डाला शुगर, और फिर मैंने इसमें डाला नींबू मतलब कि लेमन। चारों चीज़ों को मिला दिया आपस में और उनको घोल दिया, रिएक्शन करवा दी। बताओ क्या बनेगी? लेमन वाटर या फिर शिकंजी जो आप घर में बनाते हैं। समझ रहे हैं स्टूडेंट्स? तो हमने चार केमिकल लिए थे और चारों केमिकलों को मिलाने पर क्या बन गया हमारा? लेमन वाटर बन गया। तो इस तरह की जो रिएक्शन होती है स्टूडेंट्स, उसको हम बोलते हैं Chemical Reaction. समझ में आया? इसको अभी लिखते हैं हम। और स्टूडेंट्स, catalyst क्या होता है? जैसे कि मान लीजिए हम कोई रिएक्शन करवाने जा रहे हैं, दिमाग में बिठाइएगा कि हम कोई रिएक्शन करवाने जा रहे हैं, एक तो हमारे पास सब्सटेंस ए है, एक बी है, और दोनों को रिएक्ट करवाने पर कोई तीसरा सब्सटेंस सी बन गया।
अब दो को मिलाने पर स्टूडेंट्स कुछ ना कुछ टाइम तो लेगा वो, कुछ ना कुछ टाइम तो लेगा वो रिएक्शन करने में। लेकिन अगर किसी इंसान को जल्दबाजी है कि नहीं मैं तो ना तो टाइम दे सकता हूँ, मुझे तो जल्दी चाहिए ये रिएक्शन, तो स्टूडेंट्स किसी भी रिएक्शन को जल्दी कराने के लिए मेक, मेकिंग फास्ट, इसको ऐसे लिखेंगे टू मेक फास्ट, किसी भी रिएक्शन को फास्ट करवाने के लिए उसमें कुछ सब्सटेंस डाला जाता है जिसको बोलते हैं स्टूडेंट्स catalyst. समझ गए? अब कोई इंसान चाहता है कि मैं तो फास्ट नहीं चाहता, मैं तो स्लो चाहता हूँ रिएक्शन को, तो कोई बात नहीं भैया, आप स्लो करने के लिए डाल दो catalyst. तो इसमें दूसरा catalyst डलेगा। जैसे इसमें कोई catalyst डल गया, नाम है कोई नरेश, किसी का नाम है नरेश, नरेश छोड़ो तुम तो, catalyst मान लो कोई catalyst है सी वन जो काम करता है रिएक्शन को तेज करने का, और कोई दूसरा बंदा चाहता है कि मैं इसको धीरे करना चाहता हूं, तो धीरे के लिए दूसरा catalyst डाल दो सी टू। समझे स्टूडेंट्स? तो catalyst का काम होता है रिएक्शन को फास्ट या फिर स्लो करना। समझ में आया स्टूडेंट्स? अब देखिए, अब हम करेंगे लिखना स्टार्ट। देखिए ये रहे हमारे नोट्स। समझिए स्टूडेंट्स, Chemical Reaction क्या होती है? When two or more than two substances are react then new substance forms. जब दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंस आपस में मिलते हैं तो नया सब्सटेंस बनता है, इस प्रोसेस को कहते हैं Chemical Reaction. या आप कह सकते हैं दूसरी हमारे पास में डेफिनेशन है when two on or more than two reactants, अभी बताएंगे कि रिएक्टेंट्स क्या होते हैं। When two or more than two reactants are reacted, जब दो रिएक्टेंट्स आपस में मिलते हैं then form a new product, तो एक नया प्रोडक्ट बनता है। ठीक है, इस प्रोसेस को कहते हैं स्टूडेंट्स Chemical Reaction. देखिए टू रिएक्टेंट्स, जो एरो के इस साइड में होता है ना स्टूडेंट्स, लेफ्ट साइड में, उसको हम कहते हैं रिएक्टेंट्स। मतलब कि जो पार्ट ले रहे हैं किसी रिएक्शन के अंदर और जो बनता है ना उसको कहते हैं प्रोडक्ट। समझ गए स्टूडेंट्स? तो अगर दो या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट्स मिलते हैं तो एक प्रोडक्ट बनता है, एक क्या ज़्यादा भी बन सकते हैं। तो जो बनता है उसको तो कहते हैं प्रोडक्ट और जो बना रहा है उसको कहते हैं रिएक्टेंट्स। ठीक है, अभी अभी मैंने आपको बताया है कि मिल्क के अंदर कर्ड मिलाएंगे तो कर्ड बन जाएगा, ये Chemical Reaction ही है साहब। दूसरा है वाटर, लेमन, सॉल्ट और शुगर भी मिला लो इसके अंदर, तो क्या बनेगा? लेमन वाटर, मतलब कि शिकंजी। अभी अभी बताया catalyst क्या काम करता है, किसी भी रिएक्शन को फास्ट या फिर स्लो करने का काम करता है। तो catalyst is a substance, कोई सब्सटेंस होता ही है, which is use to make Chemical Reaction फास्ट और स्लो। किसी को स्लो चाहिए तो स्लो के लिए catalyst डालो, स्लो वाला डालो, किसी को फास्ट चाहिए तो फास्ट वाला catalyst डालो। समझ गए स्टूडेंट्स? एक तो आप सोच के देखो catalyst क्या हो सकता है। आप सोच के देखो, आपने पानी रखा गर्म करने के लिए, आपने पानी रखा गर्म करने के लिए धूप में, तो इसको पाँच घंटे लग गए गर्म होने के अंदर। कितने लग गए? पाँच घंटे लग गए। और वहीं इस पानी को गर्म करने के लिए आपने इसको गैस पर चढ़ा दिया, तो बताओ ये आधे घंटे में गर्म हुआ कि नहीं हुआ? तो गैस क्या है? गैस एक तरह का catalyst है जो उस रिएक्शन को क्या कर दिया, फास्ट कर दिया। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम बात करना चाहते हैं कि लाइफ के अंदर बहुत सारे चेंजेस होते हैं स्टूडेंट्स। जैसे कि बच्चा बड़ा होता है तो उसके दाढ़ी मूछ आने लग जाती है, ये एक तरह का चेंज होता है क्योंकि वो बड़ा हो रहा है। दूसरी बात, अगर लाइफ के अंदर बहुत सारे चेंजेस आते हैं तो स्टूडेंट्स जो सब्सटेंसेस होते हैं, केमिकल होते हैं जो, उनके अंदर भी चेंज आता है। और हम इन चेंजेस के बारे में जानना चाहते हैं कि ये चेंजेस कौन-कौन से होते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, दो टाइप के चेंज होते हैं, चेंजेस इन सब्सटेंसेस। सब्सटेंसेस में चेंज होते हैं दो टाइप के। पहला होता है फिजिकल चेंज और दूसरा होता है स्टूडेंट्स केमिकल चेंज। आप समझना स्टूडेंट्स कि फिजिकल चेंज क्या होता है, पहले मैं आपको समझाता हूँ कि फिजिकल चेंज क्या होता है। फिजिकल, फिजिकल का मतलब होता है जिसको आप हाथ लगा सको, छू सको और पता कर सको कि ये क्या चीज़ है। जैसे कि पत्थर है, इतना बड़ा पत्थर है, उस पत्थर को लेकर आप देख सकते हो उसकी शेप कैसी है, कहाँ से मोटा है, कहाँ से छोटा है और कैसा है पत्थर, पत्थर की शेप क्या है। तो उसकी वो प्रॉपर्टीज़ जो आप हाथ से देख सकते हो लगा के, वो कैसी प्रॉपर्टी है, वो फिजिकल प्रॉपर्टी है स्टूडेंट्स। और केमिकल प्रॉपर्टी क्या है, उसको आप हाथ लगाकर नहीं देख सकते। जैसे कि क्या शेप है उसकी, कैसे पहचानोगे? आपने दूध से दही बनाया, दही की शेप बता सकते हो कि दही की शेप कैसी है, तो वो केमिकल चेंज है स्टूडेंट, समझे? तो यहाँ देखिए फिजिकल चेंज क्या होता है। फिजिकल चेंज वो होता है जिसमें चेंज इन फिजिकल प्रॉपर्टीज होती है। फिजिकल प्रॉपर्टीज कौन सी होती है? जैसे कि हो गया उसका शेप हो गया, कलर हो गया, C O L O U R, मतलब इनमें चेंज हो जाए। शेप कैसी है, चेंज हो गई, कलर में चेंज हो गया, ये हो गया फिजिकल प्रॉपर्टीज। और केमिकल चेंज, ऐसी, ऐसा चेंज जिसके अंदर केमिकल प्रॉपर्टीज़ में चेंज हो जाए। केमिकल प्रॉपर्टीज़ जैसे कि केमिकल, उसके अंदर का केमिकल ही चेंज हो जाए। जैसे कि मिल्क और कर्ड को हमने मिलाया था, मिल्क और कर्ड को हमने मिलाया था तो क्या बना था, कर्ड बना था। तो मिल्क में अलग केमिकल है, कर्ड में अलग केमिकल है, बनने वाले का केमिकल अलग है। इसको आप केमिकल की फॉर्म में ही देख सकते हो, हाथ लगाकर नहीं देख सकते इसको। तो बोलूँगा change in physical properties, here change in chemical properties.
Not form a new substance. Physical properties के जो चेंज होता है, फिजिकल चेंज जो होता है, उसके अंदर आप न्यू सब्सटेंस नहीं बना सकते, ना बनता है न्यू सब्सटेंस, लेकिन इसमें न्यू सब्सटेंस बनता है। सोच के देखिए, मिल्क और कर्ड को मिलाया था तो नया सब्सटेंस बना था ना स्टूडेंट्स, दोनों को मिलने पर एक नया कर्ड ही बन गया, ठीक है स्टूडेंट्स। या फिर दूसरा आप कह सकते हो कि आपने पेट्रोल लिया, केमिकल की बात कर रहा हूँ, आपने पेट्रोल लिया और पेट्रोल को जला दिया और धुआं बना दी, तो पेट्रोल से धुआं बन गई ना स्टूडेंट्स, तो ये केमिकल में ही चेंज हो गया, मतलब कि एक न्यू सब्सटेंस बन गया इससे, पेट्रोल से धुआं बन गया। देखिए लिख रखा है बर्निंग the petrol, petrol से धुआं बन गया, एक नया ही सब्सटेंस बन गया। लेकिन इसके अंदर नया सब्सटेंस नहीं बनेगा स्टूडेंट्स। जैसे कि वाटर है तो वाटर से आइस बन जाएगी। अब आइस भी तो एक तरह का पानी ही है, खाली उसकी शेप चेंज हुई है। पहले उसकी शेप ऐसे पानी के टाइप में थी, आप हाथ में ले नहीं सकते थे, अब उसको आप हाथ में ले सकते हो। मिल्क है, दूध से आपने आइसक्रीम बना दी जमा के, अरे तो आइसक्रीम भी तो दूध ही है, केमिकल थोड़ी ना चेंज हुआ है। थोड़ी देर आप इसको गैस पे चढ़ा दो, वापस दूध बन जाएगा, समझ रहे हो ना। तो मतलब नया सब्सटेंस नहीं बनता है फिजिकल चेंज के अंदर, ठीक है। ये टेम्परेरी होता है फिजिकल चेंज, मतलब कि आपने पानी से आइस बना दी, कुछ टाइम के बाद में वो वापस से वाटर बन जाएगा, टेम्परेरी है, हमेशा के लिए नहीं रहेगा वो चेंज। लेकिन ये परमानेंट चेंज होता है स्टूडेंट्स। अगर दूध से आपने दही बनाया है तो वो परमानेंटली दही रहेगा, कभी वो दूध नहीं बन सकता। आगे दही से छाछ बन जाएगी, दही के बाद में घी बन जाएगा, जो भी मक्खन वगैरह आगे बनते हैं वो बन जाएंगे, लेकिन वो पीछे की तरफ वापस से आके मतलब टेम्परेरी नहीं रहेगा, हमेशा के लिए दही रहेगा वो, और हमेशा के लिए छाछ रहेगी, तो वो परमानेंट हो गया। यहाँ देखिए रिवर्सिबल, रिवर्सिबल का मतलब होता है वापस से बैक आना, कि वापस से बैक आ सकती है। अगर वाटर से आइस बन गई तो आइस से वाटर भी बन सकती है। रिवर्सिबल का साइन ये होता है, इधर से इधर रिएक्शन जा सकती है तो इधर से इधर से भी आ सकती है, समझ गए। ये होती है इरिवर्सिबल, कि अगर मिल्क से कर्ड बन गया तो कर्ड से मिल्क नहीं बन सकता। इस तरह का चेंज केमिकल चेंज होता है स्टूडेंट्स। इसके एग्जाम्पल हो गए वाटर से आइस, मिल्क से आइसक्रीम। इसके एग्जाम्पल हो गए मिल्क से कर्ड बनना, burning the petrol, petrol liquid था, लिक्विड से गैस बन गई। बर्निंग the candle, candle था, कैंडल आपने जलाई और उसके बाद में उसका क्या हो गया, धुआं बन गया। नेक्स्ट आता है कमिंग आउट ऑफ गैसेस, आपने गैस खुली छोड़ दी, गैस किस में कन्वर्ट हो गई, हवा में कन्वर्ट हो गई। अब आप उसको वापस से गैस नहीं बना सकते, ठीक है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट आता है, अभी जो मैंने आपको पढ़ाया था Chemical Reaction, यहाँ पर ये वाली डेफिनेशन, अब ये डेफिनेशन मैंने आपको बिल्कुल सिंपल डेफिनेशन पढ़ाई थी, इसकी एक डेफिनेशन मैंने आगे और लिखवा दी, आप दोनों में से कोई सी भी लिख सकते हैं क्वेश्चन के अंदर। देखिए एक और Chemical Reaction बुक के अकॉर्डिंग मैंने लिखी है, वो मेरे अकॉर्डिंग थी, ये बुक के अकॉर्डिंग है, दोनों लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। The change by which Change occurs in the chemical properties of substance that is called chemical reaction. ऐसा चेंज, ऐसा चेंज जो किसी सब्सटेंस की केमिकल प्रॉपर्टीज के अंदर चेंज कर दे, उस चेंज को क्या कहते हैं? Chemical Reaction कहते हैं। जैसे कि मैग्नीशियम और ऑक्सीजन को मिलाया तो क्या मिला स्टूडेंट्स? मैग्नीशियम ऑक्साइड। समझे आप? मैग्नीशियम ऑक्साइड मिल गया। इस लाइन को मत लिखो, नीचे वाली को, सिर्फ इतना ही लिखो आप, ठीक है। अभी बताऊंगा क्यों नहीं लिखना। तो आपको मैंने बताया था रिएक्शन के इस तरफ जो भाग ले रहे हैं मैग्नीशियम और ऑक्सीजन, इनको क्या बोलते हैं? रिएक्टेंट्स बोलते हैं। Substances which are taking part in chemical reaction, जो Chemical Reaction में पार्ट ले रहे हैं। जो मैंने बोला था वही लिखवा रहा हूँ। और क्या बना? मैग्नीशियम ऑक्साइड बना। तो जो बनने वाला होता है उसको हम कहते हैं स्टूडेंट्स प्रोडक्ट, और प्रोडक्ट बोलते हैं substances which are forming after chemical reaction. जो Chemical Reaction के बाद में बन जाता है उसको हम कहते हैं प्रोडक्ट। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ हमने पढ़े ये चीज़ें। आइए हम नेक्स्ट चीज़ देखते हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है स्टूडेंट्स उसका नाम है केमिकल इक्वेशन। Chemical Reaction हमने पढ़ ली, अब हम पढ़ेंगे केमिकल इक्वेशन। अभी अभी मैंने आपको एक रिएक्शन बताई थी क्या, कि मैग्नीशियम को मैंने ऑक्सीजन के साथ मिला दिया तो मुझे क्या मिला? मैग्नीशियम ऑक्साइड मिला स्टूडेंट्स। ऐसे लिखोगे तो ये हो गया केमिकल इक्वेशन, लेकिन बार-बार इतनी बड़ी लिखना संभव बात नहीं है, बार-बार नहीं लिख सकता एक आम इंसान। तो क्या है कि इनको स्टूडेंट्स फॉर्मूले के तौर पर लिखा जाता है। जैसे मैग्नीशियम को एम जी, ऑक्सीजन को ओ टू और बनने वाला मैग्नीशियम ऑक्साइड। अब इनको आप सेटलमेंट कर दीजिए। नाइन्थ क्लास में आपने इनको बैलेंस करना सीखा होगा कि यहाँ टू एम जी है तो यहाँ टू एम जी ओ बन गया। तो लैंग्वेज से फॉर्मूले की फॉर्म में लिखना ही केमिकल इक्वेशन होता है स्टूडेंट्स। ठीक है, समझ में आया? तो इसके नोट्स में इस तरह से लिखेंगे, Chemical Equation क्या होता है? The substances are represented by the molecular formula. जो सब्सटेंसेस दिए हुए हैं मैग्नीशियम और ऑक्सीजन, इनको मॉलिक्यूलर फार्मूला से डिनोट करना ही क्या होता है। And symbols in the chemical reaction, और सिंबल्स के थ्रू इनको रिएक्ट करना ही क्या होता है, that is called chemical equation. Magnesium oxygen denote किया magnesium oxide two M G O. Carbon plus oxygen, तो कार्बन को सी लिख दिया, ऑक्सीजन को ओ टू लिख दिया, क्या बन गया? कार्बन डाइऑक्साइड, और इसको मैंने लिख दिया सी ओ टू। इधर वाले रिएक्टेंट होते हैं, इसके तीर के इधर वाले प्रोडक्ट होते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ तक हमने पढ़ा स्टूडेंट्स। यहाँ तक पढ़ने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि क्वेश्चन किस तरह से बनता है इस चैप्टर के अंदर। तो नेक्स्ट स्टूडेंट्स क्वेश्चन लिखिए, मैं आपको लिख के बता रहा हूँ। यहाँ, यहाँ इस जगह पर बीच में क्वेश्चन लिखना, ये नया जो टॉपिक है ये बताऊंगा आपको जस्ट क्वेश्चन बताने के बाद में।
देखिए question, write the difference between physical and chemical changes. Physical और केमिकल चेंजेस में क्या क्या डिफरेंस होता है वो आपको लिखना है। तो ये देखिए स्टूडेंट्स, ये रहे फिजिकल चेंजेस के अंदर क्या क्या होते हैं। चेंजेस इन जो फिजिकल चेंज होता है वो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में होता है, कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता है, टेम्परेरी होता है और ये रिवर्सिबल होता है स्टूडेंट्स। इसके बाद में आता है change in chemical reaction, forms a new substance, permanent होता है, इरिवर्सिबल होता है और दो तीन इनके एग्जाम्पल दे सकते हो। तो ये क्वेश्चन बनता है यहाँ तक की थ्योरी का, और थ्योरी तो आपको याद ही करनी है। चलिए स्टूडेंट्स हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक, और ये है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, क्योंकि इससे क्वेश्चन पहले भी बोर्ड में पूछा गया है और क्वेश्चन बड़ा पूछा जाता है, इससे छोटा क्वेश्चन नहीं पूछते हैं। छोटा भी एक बताता हूँ अभी किस तरह का पूछेंगे। तो ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है steps for writing chemical equation. Chemical equation को लिखने के क्या क्या स्टेप हैं ये आपको आने चाहिए स्टूडेंट्स, समझिएगा ध्यान से। दस स्टेप है, कितने? दस स्टेप है। पूछेगा तो पाँच या छः नंबर में बड़ा क्वेश्चन पूछेगा और इनके बीच में से भी पूछ लेगा। देखिए स्टूडेंट्स, पहला क्या कहता है, for writing an equation of chemical reaction first of all write the reactants sign to arrow and then products. कि रिएक्टेंट्स अगर आप लिख रहे हो और इधर प्रोडक्ट लिख रहे हो तो दोनों के बीच में एक एरो का साइन आना चाहिए, ऐसी बात है, और कोई साइन आप नहीं लगा सकते, समझे। नेक्स्ट आती है बात कि if the number of reactants and products are more than one, जो रिएक्टेंट्स लेते हैं ना स्टूडेंट्स इस तरफ, इनको हम कहते हैं रिएक्टेंट्स। कि जो आप रिएक्टेंट्स ले रहे हो, R E A C react T A N T S, reactants आप ले रहे हो, अगर यह दो या दो से ज़्यादा है तो उनके बीच में प्लस का साइन लगाओ। क्या लगाओ? प्लस का साइन लगाओ। और तीर लगाना तो हमने सीख लिया, तो प्लस का साइन लगाना कंपलसरी है, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट्स हमारे पास में है next step, this is step number three. Step number three ये कहती है स्टूडेंट्स, पहले समझिए कि जब भी आप कोई रिएक्शन बनाते हो तो रिएक्टेंट्स इस तरफ का माल और तीर के इस तरफ का मटेरियल, दोनों का जो मास है, दोनों का जो वजन है वो हमेशा सेम रहता है। मतलब रिएक्टेंट्स का जो मास है वो और प्रोडक्ट्स का जो मास है वो हमेशा सेम रहता है। पढ़िए देखिए, there is neither formation of mass, ना तो मास को बना सकते हो, nor decay in chemical reaction, और ना उसको खराब कर सकते हो। फॉर्मेशन यानी होता है स्टूडेंट्स बनना, और डिके यानी होता है मतलब कि बीतना, खत्म होना, बीतना बोल सकते हो आप, डिके यानी खत्म होना। In a chemical reaction, so they will be equal number of atoms of reaction and products showing at both sides of sign of arrow. यहाँ तक का भी लिख सकते हो आप कि decay in a chemical reaction, सिर्फ यहीं तक लिख दो Chemical Reaction तक।
ठीक है, तो इसका मास और इसका मास क्या होता है, सेम होता है। ये क्या होता है, एक नियम होता है, और कौन सा नियम होता है, law of mass conservation. Students very very important है, पूछा जाता है एग्जाम्स में कि what is the law of mass conservation. Mass conservation law ये कहता है, according to the law of mass conservation the chemical combination of reactants is equal to the mass of products in a chemical reaction. किसी भी Chemical Reaction के अंदर जो मास रिएक्टेंट्स का होता है वही मास इधर की तरफ प्रोडक्ट्स का होता है, ना तो ये चेंज हो सकता है, ना ये बढ़ सकता है, ना ये घट सकता है। वही बात है, ना तो इसका फॉर्मेशन हो सकता है और ना ये डिके हो सकता है। उसी को लिखा है according to law of conservation of chemical combination. Chemical combination का मतलब दो या दो से ज़्यादा केमिकल रिएक्टेंट्स मिलते हैं। देखिए इस तरह से the mass of reactants, in mass का जो रिएक्टेंट्स का जो मास होगा is equal to the mass of product, ये इक्वल होगा मास ऑफ प्रोडक्ट के। सेम वही बात आ गई ये वाली कि रिएक्टेंट्स लिख दो, रिएक्टेंट्स का जो मास होगा वो इक्वल होगा स्टूडेंट्स किसके, ये चीज़ लिखना ज़रूरी है, प्रोडक्ट के मास के इक्वल होगा। नेक्स्ट देखिए fourth point, equation can be balanced by increasing और decreasing the number of molecules of both sides. आपने सीखा होगा इलेवेंथ सॉरी नाइन्थ क्लास में कि इक्वेशन को हम लोग बैलेंस करते थे वहाँ पर, तो इक्वेशन को बैलेंस करना कंपलसरी है। और वो कैसे कर सकते हैं, किसी भी मॉलिक्यूल के नंबर को बढ़ाकर या फिर घटाकर। देखिए जैसी M G plus O two है, तो इससे मुझे मिला two molecules of M G O, तो अब मुझे इसको बैलेंस करना पड़ेगा। कैसे बैलेंस करूंगा, एम जी के आगे टू लगा के, समझ रहे हो। ये हम आगे सीखने वाले हैं, वैसे नाइन्थ में भी सीखा होगा आपने कि कैसे रिएक्ट, कैसे रिएक्शन को बैलेंस करते हैं, आगे भी सिखाऊंगा आपको। तो ये जो हम बैलेंस करते हैं ना स्टूडेंट्स अपनी मर्जी से, इसको हम कहते हैं हिट एंड ट्रायल मेथड, ठीक है। तो ये लाइन क्या हो गई, equation can be balanced by increasing और decreasing the number of molecules both sides, it is called hit and trial method, ठीक है। नेक्स्ट आता है fifth point, first of all atoms other than oxygen and hydrogen balanced to, to balance, balanced to balance the chemical equation. कि अगर आपको कोई इक्वेशन दी हुई है तो सबसे पहले ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को छोड़कर बाकी जो भी दिया हुआ है उसको बैलेंस करो आप, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को बाद में करो, तो इक्वेशन क्या होती है, ईजी हो जाती है। जैसे हमारे पास में दिया हुआ है propane C three H eight plus O two और रिएक्शन दी हुई है, इससे बन गया सी ओ टू है कार्बन डाइऑक्साइड और एच टू ओ यानी कि वाटर। अब स्टूडेंट्स मैंने इसको ओ को और एच को बैलेंस करने का नहीं सोचा, मैंने तो सोचा कि सिर्फ और सिर्फ कार्बन को करता हूँ एक बार। तो मैंने देखा कार्बन कितना है यहाँ पर, थ्री है, तो स्टूडेंट्स मैंने यहाँ पर भी थ्री कर दिया।
अब एक बार चेक किया मैंने कि बाकी सब बैलेंस है क्या। यहाँ थ्री कार्बन है, यहाँ भी थ्री कार्बन है। यहाँ एच कितने हैं स्टूडेंट्स, एट एच है यहाँ पर। तो यहाँ पर भी एच चेक करता हूँ कितने हैं, यहाँ एच सिर्फ टू है, समझ रहे हो स्टूडेंट्स, तो अनबैलेंस है। यहाँ पर ओ कितना है, टू है, और यहाँ पर ओ कितना है स्टूडेंट्स, टू थ्री जा सिक्स ओ है स्टूडेंट्स, समझ रहे हो। तो हम इसको क्या करना पड़ेगा, बैलेंस करना पड़ेगा। तो हमने देखा स्टूडेंट्स कि यहाँ पर हाइड्रोजन एट है और यहाँ पर सिर्फ टू है। मैं क्यों ना यहाँ पर फोर लगा दूँ, तो फोर टू ज़ा एट हाइड्रोजन, इधर की तरफ भी एट हाइड्रोजन, समझे आप। अब देखते हैं सी थ्री है, यहाँ पर भी सी थ्री है। ऑक्सीजन यहाँ पर टू है, यहाँ पर ऑक्सीजन कितने हैं स्टूडेंट्स, टू थ्री जा सिक्स है स्टूडेंट्स। तो मैं क्या करूँगा, इधर की तरफ दो है। अब मैं एक बार ऑक्सीजन तो नहीं है रिए मतलब बैलेंस। अब एच देखो, एच इधर एट है और इधर भी एच एट है, फोर टू ज़ा एट। बच गया क्या, ऑक्सीजन बच गया कि ऑक्सीजन इधर कितने हैं, थ्री टू जा सिक्स और फोर इधर है, तो सिक्स तो इधर है और फोर इधर है। देखिए कितने हैं, टेन है स्टूडेंट्स। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर फाइव लिख दूंगा, फाइव टू ज़ा टेन। तो इधर की तरफ भी ऑक्सीजन टेन है, इधर भी टेन है। सी और एच तो हमने बैलेंस कर ही दिया। तो इस तरह से हम लोग बैलेंस कर सकते हैं स्टूडेंट्स। चलिए हम देखते हैं हमारी next point. Now see everyone, हमारे पास में हमारा नेक्स्ट पॉइंट है। क्या बोल रहा है, देखिए पॉइंट बड़ा अच्छा है कि after balancing the chemical reaction the physical state of the reactants and product are represented by writing S for solids, L for liquid, G for gas and A Q for aqueous solution. समझिए इसको क्या बोल रहा है ये, आप अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं। समझिए क्या बोल रहा है कि जब भी आप किसी रिएक्शन को बनाओ और उसको आप बैलेंस कर दो, जैसे कि two M G plus O two बना के और मैंने टू एम जी ओ बना दिया, magnesium plus oxygen is equal to magnesium oxide. तो जब आपकी रिएक्शन बन जाए तो बनने के बाद में उसका जो फॉर्म है, मतलब कि ये किस फॉर्म के अंदर है, सॉलिड में है, लिक्विड में है, जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास में है उसके अकॉर्डिंग लिख दो कि जैसे ये सॉलिड के अंदर है, मैग्नीशियम क्या होता है, सॉलिड होता है, तो उसको ब्रैकेट में लिखो सॉलिड। ऑक्सीजन क्या होती है स्टूडेंट्स, गैस होती है, और बनने वाला मैग्नीशियम ऑक्साइड क्या होता है, गैस होता है, तो गैस लिखो आप, ऐसा कहना चाह रहा है। तो सॉलिड लिक के लिए सॉलिड और लिक्विड के लिए एल और गैस के लिए जी हमें लिखना है। और स्टूडेंट्स ए क्यू लिखना है एक्वस सॉल्यूशन के लिए। किसके लिए, एक्वस सॉल्यूशन के लिए। एक्वस सॉल्यूशन का मतलब होता है स्टूडेंट जलीय विलयन, हिंदी में बोलते हैं जलीय विलयन। जलीय विलयन का स्टूडेंट्स मतलब होता है कि पानी में घुला हुआ अगर कोई है तो उसके ब्रैकेट में लिखिए ए क्यू। जैसे कि मैंने सी ए ओ लिया, ये सॉलिड होता है, चूना बोलते हैं इसको, इसको हिंदी में चूना बोलते हैं स्टूडेंट्स। और इसको मैंने लिक्विड यानी कि वाटर में मिला दिया तो पानी में चूना घुल गया। अब घुलने के बाद में बन गया सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, तो ये क्या हो गया, पानी में घुला हुआ हो गया, तो मैं इसको लिखूंगा ए क्यू।
ठीक है। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स सेवंथ नंबर कि रिवर्सिबल साइन ऑफ एरो। देखिए रिवर्सिबल का साइन ये होता है, in both direction is used in case of reversible reaction. अगर कोई रिएक्शन रिवर्सिबल है कि पानी से पानी से बर्फ बन सकती है और बर्फ से पानी बन सकता है, तो ये दोनों तरफ रिएक्शन हो रही है। रिवर्सिबल का मतलब इधर से इधर भी जा सकती है और इधर से इधर भी आ सकती है, तो ऐसी रिएक्शन की जगह पर आप रिवर्सिबल साइन लगाइए। एट्थ जो है पॉइंट वो क्या कहता है स्टूडेंट्स की the necessary temperature and pressure is written above the sign of arrow for the completion of reaction. अगर कोई रिएक्शन हो रही है और उस रिएक्शन को कुछ टेम्परेचर या प्रेशर चाहिए, अगर किसी रिएक्शन को टेम्परेचर या फिर प्रेशर चाहिए, प्रेशर की स्पेलिंग सही लिखेंगे students, P R E S S U R E. अगर किसी रिएक्शन को टेम्परेचर या प्रेशर चाहिए, जैसे कि आपने एक भगोना लिया और उसके अंदर सब्जी डाल के रख दी, पानी तेल वगैरह सब डाल दिया, अब वो तब तक नहीं बनेगी स्टूडेंट जब तक आपने उसमें गैस ओपन नहीं करोगे। मतलब उसको क्या चाहिए, उसको टेम्परेचर चाहिए, समझ रहे हो आप। और इसी तरह से प्रेशर होता है कि प्रेशर कुकर को इतना प्रेशर चाहिए तब जाके चावल पकेंगे। तो अगर किसी रिएक्शन को टेम्परेचर या फिर प्रेशर चाहिए होता है तो हमेशा उस रिएक्शन का जो एरो होता है ना स्टूडेंट्स, उसके ऊपर लिखा जाता है टेम्परेचर और प्रेशर। बस ये बता रहा है, और कहीं पर आप नहीं लिख सकते। तो देखिए एन टू गैस फॉर्म में और एच टू भी गैस फॉर्म के अंदर हमने लिए और हमने बनाई टू एन एच थ्री, इसको बोलते हैं अमोनिया। अमोनिया की स्पेलिंग में A double M O N I A, ammonia. Next point आता है the quantity of heat is written by H and minus. Heat जो होती है ना, जैसे आपने कुकर के अंदर खाना पकाया तो हीट निकलती है, उसके अंदर से गर्माश निकलती है, तो गर्माहट जो निकल रही है उसको हम बोलते हैं हीट। कि हीट को हम डिनोट करते हैं या तो प्लस से या फिर माइनस से। प्लस डिनोट करा जाता है स्टूडेंट्स एक्सोथर्मिक रिएक्शन के लिए और माइनस रिप्रेजेंट किया जाता है एंडोथर्मिक के लिए। यह है exothermic E X O T H E R M I C और एंडोथर्मिक होता है E N D O T H E R M I C, and endothermic. Exothermic के लिए प्लस यूज करोगे, एंडोथर्मिक के लिए माइनस यूज करोगे। एक्सोथर्मिक वो होता है स्टूडेंट जिसमें हीट निकलती है, जैसे कि आपने कुकर चढ़ाया तो कुकर के अंदर से क्या निकल रही है, हीट निकल रही है। एक एग्जाम्पल लिख लीजिए कुकर, और मैं लिख रहा हूं heat release, R E L E A S, heat releases, heat release हो रही है तो वो रिएक्शन होती है एक्सोथर्मिक। वहीं एंडोथर्मिक कौन सी होती है स्टूडेंट, जैसे कि गैस, आपने गैस चला दिया सब्जी को पकाने के लिए, तो आपने गैस के अंदर क्या, गैस के थ्रू सब्जी को क्या दिया, हीट दी, तो ये हीट आपने दी है तो ये हो गया एंडोथर्मिक, मतलब कि हीट रिलीज नहीं हो रही, हीट देनी पड़ रही है हमको, H E A T heat giving.
या फिर वो हीट ले रही है तो हीट टेकिंग बोल सकते हो, ठीक है। तो जो लेती है उसको बोलते हैं हीट एक्सो एंडोथर्मिक, और जो दे जो निकालती है उसको बोलते हैं हम लोग एक्सोथर्मिक। तो एक्सोथर्मिक को रिप्रेजेंट करते हैं प्लस से और एंडोथर्मिक को रिप्रेजेंट करते हैं माइनस से। जो हीट होता है स्टूडेंट्स, उसका जो साइन होता है वो होता है ट्राइंगल। समझ गए आप? ये ट्राइंगल होता है हीट का साइन। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, catalyst पे बात आ जाती है। अ, पहले ये एग्जांपल बता देता हूँ कि N two plus three H two, ये एन एच थ्री तो बन गया, लेकिन इसके साथ में plus ten point five kilo calorie per mole की एनर्जी निकली है, हीट निकली है, तो प्लस में लिखा हुआ है। और N two plus two O two reaction हुई तो क्या बना, टू एन ओ टू, तो minus twenty one point six kilo calorie per mole, मतलब कि यहाँ पर हमको रिएक्शन में देना पड़ा है हीट को। नेक्स्ट आता है tenth point, the catalyst used in the reaction is written above the sign of arrow. जो catalyst आप कभी डालते हो किसी रिएक्शन के अंदर तो उसको हमेशा एरो के ऊपर की तरफ लिखा जाता है स्टूडेंट्स। कैसे लिखा जाता है देखिएगा, इस तरह से लिखा जाता है कि ये तो है एथेन और ये है एच टू। जब दोनों की रिएक्शन आपस में हो गई तो होने के बाद में हमारा बन गया एथेन, एथीन से एथेन बन गया। और इसमें एक रिएक्ट इसमें एक catalyst डला है एन आई, जो catalyst आप लिखोगे हमेशा एरो के ऊपर, दूसरी जगह पर आप नहीं लिख सकते स्टूडेंट्स। तो ये आज का हमारा नोट्स था इस वाले चैप्टर का। हम आपसे नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे स्टूडेंट्स और बात करेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Chemical Equation की, Chemical Equation की क्या-क्या खास बातें होती है। आज के लिए इतना ही। सारे नोट्स को अच्छे से कॉपी करिए और याद करना स्टार्ट कीजिए स्टूडेंट्स। आज के लिए ऑल द बेस्ट।